जी हाँ दोस्तों नमस्कार मेरे खूपिया जानकारी में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है दोस्तों मैं 36 गड़ के अलावा सभी नदिया और मंदियों के बारे में जानकारी देता हूँ तो आज दोंगा मैं बांगला देश की नदि जिसे हम लोग बराक नदि के नाम से जानते हैं सभी लोगों ने सुने होगा बराक नदि यूटूब में आप सर्च कर सके देख सकते हैं जी हां दोस्तों बराक नदी जो भारत की सबसे प्रसिद्ध और बंगलादेश की सबसे मतफूर नदी की नाम से जानते हैं जो नागा लेंड मीजोरम जैसे छेतरों में बहती रहती है दोस्तों जो बराक नदी है उसकी एकुल लंबाई 900 किलोमीटर आंकी गई है जी हां दोस्तों और वही 524 किलोमीटर यहां बहती रहती है दोस्तों इसकी इस्थान आपको बताना चाहूँगा लियाई और खुलें गाव से यहां उदगम हुई-ゲी नदी है जीसे हम लोग बराक नदी की नाम से जानते है दोस्तों बराक नदी की लंबाई 900 किलोमीटर है वही 524 जो भारत में बहती है और मा की बांगलादेश छेत्र में बहती रहती है या मनमोहक के छेत्रा के साथ बंगलादेश की आनबांसान नदी मानी जाती है जिसे बंगलादेश के लोग इसे पूजनी नदी के नाम से भी जानते हैं दोस्तों यहां दार्सनी की स्टल भी मानी जाती है क्योंकि यहां आसपास में बड़ी-बड़ी मंदीर बनी हुई है जब भी आप बंगलादेश जाएंगो यह जाओगे तो बराक नदी जरूर देखने और गुमने जाना साथ में डेम बना हुआ है जो बहुत ही जल भराव छेत्र भी माना जाता है दोस्तों यहां कुल गराण जल भराव बावन हाजार वरे किलोमीटर छेत्र में भरा जाता है दोस्तों इसकी कुल जल प्रपात आपको बताना चाहूंगा तो बहुती सुन्दर जल प्रपात जो मनमौक शेत्र भी मानी जाती है दोस्तों जब भी आप आओ गए तो यहां पिकनी की स्पार्ट भी माना जाता है देश सर्वी देशों से लोग यहां घूमने आते रहते हैं क्योंकि पिकनी की स्पार्ट भी मानी जाती है बहुती सुन्दर और मनमौक शेत्र भी माना जाता है जी हां दोस्तों वन्ने प्राणी में आपको बताना चाहूंगा आसपास में घने जंगल है इसमें बड़ी बड़ी वन्ने प्राणी जीव भी रहते हैं दोस्तों जली जीव वैत्त में यहां बड़ी बड़ी जो जीव है जली जीव वहां इस ब्राक नदी में पाई जाती है कुछ मचलिया की प्रजाती भी पाई जाती है जिसे हम लोग कहते है डालफीन, कर्टिनी, चीकनी लेपी जैसे जो मचलिया है वह इस नदी में पाई जाती है जी हाँ दोस्तों जब भी आप जाओगे बंगलादेश तो बराक नदी जरूर घूमने जाना और दोस्तों यही पस आपको एक चीज़ आर बताना चाहूंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा जो मेरे वीडियो हैं सिर्फ आप देख सके और लाइक से रधीक से दी कीजेगा ताकि सभी लोग देख सके धन्यवाद दोस्तों